हेलो एवरीवन, मैं वरुण आप सबका सफलता क्लास पे स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे मुद्रा का इतिहास। जानेंगे आखिर मुद्रा जब नहीं थी और वस्तु विनिमय प्रणाली थी, बार्टर सिस्टम, वहां से आज ये एटीएम, क्रेडिट कार्ड तक का जमाना आ गया और अब तो भाई वर्चुअल मनी की बातें होने लगी है, क्रिप्टो करेंसी तक की। इतना लंबा सफ़र हमने कैसे तय किया, आज उसी के बारे में उसका आज पहला भाग आप लोगों के लिए लेके मैं हाजिर हुआ हूं। तो देखते हैं क्या सिस्टम था भाई। सबसे पहले वस्तु विनिमय प्रणाली थी। शुरू में ही जब सभ्यताओं का उदय हुआ, व्यापार शुरू हुए, एक्सचेंज हुए, तो सिंधु घाटी सभ्यता से लेकर वैदिक काल तक हर समय में आपने देखा पढ़ा होगा कि कैसे व्यापारी एक सामान लेके जाते थे, दूसरा सामान लेके आते थे, तो यही बार्टर सिस्टम था। आज भी है ये सिस्टम, कई जगहों पे आपको चलता है, गांव घर में भी दो देशों के बीच में कुछ चीज़ों का आपको वस्तु विनिमय होता ही रहता है। लेकिन इस वस्तु विनिमय प्रणाली में एक सबसे बड़ी समस्या थी एक दोहरे संयोग का होना, क्योंकि जो चीज़ किसी एक्स व्यक्ति को चाहिए था हो सकता है वाई के पास ना हो, और वाई को जो चीज़ एक्स व्यक्ति दे वो उसे नहीं चाहिए उसके पास हो। तो ये बहुत ही मुश्किल था और इस मुश्किल को हल करने के लिए मुद्रा व्यवस्था आई, जो एक तरह से एक्सचेंज ऑफ मीडियम के रूप में आपको आई कि कैसे विनिमय का आपको माध्यम बनी ये मुद्रा और कैसे कैसे मुद्रा का विकास हुआ, तो उसी पे एक नज़र डालने वाले हम लोग। सबसे पहले मैं बात करूं सिक्कों के इतिहास का, क्योंकि कागज की मुद्रा पे मैं बाद में आऊंगा दूसरे भाग में, इस वीडियो के दूसरे भाग में। आज हम सिर्फ सिक्कों की बात करेंगे, सिक्कों का सफर देखेंगे कि सिक्कों का सफर कैसा रहा। तो ऐसा माना जाता है कि वैदिक ग्रंथों में सिक्कों को निष्क और शतमान कह के कहा गया है, जिससे कि प्रमाणित होता है कि वैदिक काल में भी सिक्के थे। चूंकि उसके कोई लिखित प्रमाण नहीं है तो इसीलिए उसके बाद की यात्रा पे आए हम अगर, तो भारत में धातु के सिक्के सर्वप्रथम गौतम बुद्ध के समय में, बौद्ध गौतम बौद्ध काल के समय में आपको 500 ईस्वी पूर्व प्रचलन में आए, ऐसा बताया जाता है, जो चांदी और तांबे के सिक्के थे। पहली बार ऐसे मुहर वाले सिक्के आपको चांदी और सोने के, चांदी और तांबे के सिक्के हुआ करते थे। अगर मैं इससे आगे चलूं अगला सफर, तो मौर्य काल, जो मौर्य काल था, यहाँ पे मौर्य काल की राजकीय मुद्रा आपको पन थी, आपको पन कहा जाता था इस राजकीय मुद्रा को। यानी कि पहली बार कुछ मत लिखित रूप से प्राप्त हुआ कि किसी की कोई राजकीय मुद्रा थी जिसका कुछ नाम था पन। आज जैसे देखते हैं हर देश की अपनी एक मुद्रा होती है, ऐसे उस समय हर काल में अब मुद्रा होने लगी पन, और जिसके ये अवशेष मिले हैं आपको।
आगे देखिए, अगर गुप्त कालीन आते हैं, गुप्त काल में कहते हैं सर्वाधिक सिक्के जारी हुए थे, सबसे ज्यादा सिक्के गुप्त काल में ही जारी हुए थे। तो गुप्त काल में सर्वाधिक सोने के सिक्के भी जारी किए गए। और गुप्त काल के सिक्कों को क्या कहा गया? दिनार कहा गया। आज भी देख रहे हैं, आपको पता ही होगा कुछ देशों की मुद्रा दिनार है। तो दिनार शब्द कहाँ है? गुप्त काल से। इसे भारत का स्वर्ण काल भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ ऐसा नहीं था कि सांस्कृतिक दृष्टि से स्वर्ण काल था, आर्थिक दृष्टि से भी था, और सर्वाधिक सोने के सिक्के इनके शासकों ने जारी किए थे। बाद में अगर मैं सल्तनत काल पे सीधा आऊं, क्योंकि बीच में तो बहुत सारे आपको अलग-अलग राजवंश आते थे और वो अलग-अलग सिक्के आपको अपने अपने मोहर के सिक्के बनाते थे। और उस समय के सिक्के और आज के सिक्के में यही फर्क है कि उस समय का जितने का सिक्का होता था उसका वैल्यू होता था, उतने का उसमें तांबा, सोना, चांदी हुआ करता था। लेकिन आज के सिक्के क्या हैं? सिर्फ सिक्के घोषित किए जाते हैं सरकार की तरफ से कि इतने रुपए का सिक्का है, लेकिन उसमें उतना रुपया का वैल्यू हो ये जरूरी नहीं है और होता भी नहीं है आपको। तो अगर मैं सल्तनत काल की बात करूं तो इस काल में आपको टंका कहा जाता था। ये चांदी का सबसे ज्यादा प्रचलन था यहाँ पे, चांदी के सिक्कों का, और उसे टंका कहा जाता था। और सल्तनत काल में जैसा कि आपने देखा कि बहुत सारे सल्तनत आपको चार चार पांच पांच सल्तनत आपको बदली, तो सबने अपने हिसाब से इसको बदला, लेकिन मुख्य रूप से टंका था और चांदी का सिक्के का सबसे ज्यादा प्रचलन था। अगर मैं इससे आगे आऊं, मुगल काल की बात करूं, तो मुगल काल में सोने के सिक्के को मुहर कहा जाता था। क्या कहते थे हम? मुहर कहते थे आपको। और अलग-अलग शासकों ने अपने हिसाब से सिक्के उस समय चलाए थे। लेकिन अकबर द्वितीय, अकबर द्वितीय, अकबर प्रथम नहीं, अकबर द्वितीय भी था भाई उत्तर मुगल काल में, जो 1806 से 37 तक शासन किया था। इसके काल में मुगलों के सिक्के बंद हो गए थे, क्योंकि अंग्रेजों ने इसे बंद कर दिया था और अपने सिक्के चलाने शुरू कर दिए थे। अगर मैं इससे आगे आऊं, रुपया, जो अभी हमारा रुपया, जो हमारा जो मुद्रा है वो रुपया है, तो ये रुपया शब्द हमें किसने दिया? तो ऐसा माना जाता है कि रुपया शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम शेरशाह सूरी ने किया था, जो मुगल काल के प्रारंभ के जस्ट बाद आपको उसने शासन संभाली थी, तो उसमें उसने रुपया चलाया था अपने समय में, तो रुपया शब्द वहीं से लिया गया है। आगे बात करें ब्रिटिश रुपया का, तो 19 अगस्त सत्रह सौ सत्तावन में पहली बार ब्रिटिश ने एक रुपया का सिक्का भारत में जारी किया था, ठीक है, जो इस टाइप का था लगभग में, ये तो भाई अठारह सौ बासठ का है, लेकिन सत्रह सौ सत्तावन में ही उसने पहला सिक्का आपको यहाँ पे जारी कर दिया था। और भारत के सिक्कों की बात करें तो जब भारत हमारा देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हो गया, लेकिन उसके बाद भी 1950 तक आपको इन ब्रिटिशों के ही सिक्के चल रहे थे, और 1950 में पहली बार भारत के सिक्के आपको चालू हुए, जो ऐसे थे आपको। और हम अगली वीडियो में फिर हम आपको बताएंगे कि कैसे सिक्कों से हम जो का, कागज़ मुद्रा के बारे में बताएँगे कि कागज़ी मुद्रा की शुरुआत फिर कब से हुई और कैसे आपको दशमलव प्रणाली का आरंभ हुआ। इन सभी चीज़ों के बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल सफलता चैनल को, सफलता क्लास को आप सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।